आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है लोकस्व टीवी पर आईए ख़बरों का सिलसला शुरू करते हैं हेडलाइन्स के साथ बिलासपुर से भी रवाना हुई श्री राम लला दर्शिन ट्रेन उप मुख्यमंत्री सहित मंत्री और विधायकों ने दिखाई हरी जन्दी तखतपुर के जरेली में नए पामर ट्रांसपार्मर का विधायक ने किया लोकारपन क्षेतर के आठ गाउं को मिलेगी सुचारू भीजली नेशनल बॉक्सिंग इस्परधा के लिए बिलासपुर के पांच खिलाडियों का चैन्द सब जूनियर इस्परधा में भाग लेने 19 पांच को जाएंगे नोएडा और प्रभारी मंत्री के रूप में अरून साओ ने की योजनाओं के प्रगति की समिक्षा समस्याओं के निदान के लिए अधिकारियों को दिये नर्देश हमारे नियूज हेडलाइन्स के प्राइज़क है माखीजा टेस्ट ट्यूब बेबी सेंटर बिलासपुर हम आपके परिवार को पूरा करते हैं माखीजा टेस्ट ट्यूब बेबी सेंटर लाइफ बिगिंसिया बिलासपुर चत्तिसकर आइए खबे देख लेते विस्तार से उप मुख्य मंतरी अरुनसाव ने सुमवार को श्री रामलला दर्शन योजना की तहत बिलासपुर रेलवे इस्टेशन से आयुद्या जाने वाली विशेश ट्रेन को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया इस उसर पर वित्य मंतरी ओपी चौधरी और उद्योग मंतरी लखनलाल देवांगन भी मुझूद थे इस विशेश ट्रेन में बिलासपुर संभा के 850 शद्धालू आयुद्या के साथकाशी विश्वनात का भी दर्शन करेंगे इस इस पेशल ट्रेन में यात्री बिलासपुर संभा के जिने सरकार की स्री राम लला दर्शन योजनक दहत यात्रा कराई जा रही है ओपी मुख्य मंतरी अरुन साव ने इस ट्रेन को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया इस दोरान उनके साथ वित्त मंतरी ओपी चौधरी, उद्योग मंतरी लखनलाल तेवांगन, विधायक अपमर अगर्वाल, धरमजीत सिह, सुशान शुकला भी मौजूद रहे बिलासपुर स्टेशन से अध्या के लिए जाने वाली विशेश ट्रेन भारत गवरो ट्रेन को हरी जंडी दिखाए गई इस दोरान इस्टेशन का पूरा वातावरण जै स्रीराम के जैकारे से गुंज उठा गवरत लगे की बारह कोच वाली इस ट्रेन में 850 शद्धालू स्रीराम लगा दर्शन के लिए आयोध्या रवना हुए इसके साथ ही उन्हें काशी विश्वनात का भी दर्शन कराए जाएगा लुप मुख्यमंत्री अरुनसाओ मंत्री मंदल के सदस्य सहित विधायकों ने कहा यह अशन हमारे लिए गवर और शाली है कि बिलास्फूर संभाक के लोग राम लड़ा दर्शन के लिए जा रहे हैं उन्होंने कहा कि राम लला दर्शन योजना शुरू कर मुख्यमंत्री विश्णु देवसाय ने मोधी की एक और गारंटी को पूरी कर दी है इन स्रध्धालों का उलास और उमंग या दर्शाता है कि 36 गर के लोगों में राम लला के पृत्ती कि अटूर श्रध्धा और आस्था है ये नियात्रियों में जो उत्सा और उमंग दिख रहा है ये बताता है भगवार राम लला के प्रती कितनी स्रद्धा और आस्था छत्तिरगड के लोगों में है ये मोदी की एक और गारंटी विश्णु देव की सरकार ने पूरी की है आपने बजट में देखा होगा बजटी स्पीच का भी हिस्सा था कि ये राम लला दर्सन योजना लगातार जारी रहेगी और महिनों दर महिने साल दर साल चलती रहेगी और ये 36 गड़ सरकार की जैसे पहले हमारी सरकार थी तो तीर्थ यात्रा योजना चलती थी वैसी राम लाके दर्सन करने के लिए सरकार की ओर से जा पाएंगे चरन बद करके 36 गड़ के जो भी जाने की चुक सबको चरन बद करके राम लाला का दर्सन सरकार के माध्यम से बिशने दोर सरकार के माध्यम से कराय जा गया मोदी जी के गारेंटी थी सभी वादा पूरा हो रहा है कल महतारी बंदा नियोजना का हम लोगों ने पैसर ट्रांसफर किया है किसानों को दो साल का बोनस दे दिये 18 लाग प्रधान मंत्रे अवास के सुकृति मिल गया कल किसानों को 917 रुपयक अंतर कराशी वो भी 12 मार्च को उनके खाता में ट्रांसफर किया अज इस तरह से हर मोदी के गारेंटी को भारती जनता पार्टिक सरकार पूरा कर रही है देखें आज एउध्या के लिए स्पेसल ट्रेन रवाना हुई है सारे राम भक्त उसमें गये हैं और चतिसगड के मानी मुख्यंत्री और पधान मंत्री सी नरेंद मोदी जी ने ये स्पेसल ब्योस्ता कराई है और चतिसगड का टोरिजम डिपार्ट्मेंट इसको आजित कर रहा है तो ये हमारे लिए बहुत सभागी की बात है कि भगवान के दर्सन के लिए चतिसगड से लोग गये है चतिसगड में धर्म प्रेमी जनता रहती है और धर्म प्रेमी सरकार है इसलिए ये सब ब्योस्ता हो पाई है मर्यदा पुर्शुत्म स्रीराम के दर्सन के लिए अपने भाचा राम के दर्सन के लिए 36 जड़ के वासियाद निकले है चार दिनों की यात्रा पर कासी विस्टुनात के दर्सन के बाद यात्रा समाप्त होगी वापस बिलासपूर आकर और साड़े 500 साल की सांस्कितिक गुलामी के पश्यात मर्यादा पुर्शुत्तम स्री राम टार्ट से ठार्ट में गए हैं इसका दर्सन करना ही एक और लोकिक मामला है पश्दारान बिलासपूर रेलबे इस्टेशन में परेटन मंडल के प्रबंद संचालक जितेन शुकला, कलेक्टर आउनी शरन, एसपी रजिनेश सी, नगर निगामायुक्त अमित कुमार, जिला पंचाई सीओ, राम प्रसाथ चोहान, डियारेम प्रवीन पांडे, सेनियर ड प्रवी के लिए कैमरामेंट जैसा हूँ के साथ, वुपेन सिंग राठोर की रिपोर्ट 36 गर सरकार राम लला दर्शन योजना के तहट प्रदेश वासियों को आयुध्या धाम में श्री राम जी के दर्शन करा रही है, इसे योजना की दूसरी ट्रेन सोमवार को बलास्पुर रेलवे स्टेशन से रवाना की गई, आयुध्या जाने वाले सभी यात्रियों ने इ 30,000 लोगों को आयुध्या दर्शन कराने की योजना बनाई है, बहुत जल्द 36 गर की केबिनेट भी राम लला की दर्शन करने आयुध्या जाएगी, इसके पहले अलग अलग संभाग से श्रद्धालों के लिए निशुल्ग ट्रेन रवाना की जा रही है, सोमवार को बलास की जीवन्त जहांकी, श्रवन कुमार की जहांकी के साथ ही कार्मा निरित्य पंती निरित्य से दर्शनार्थियों का स्वागत किया गया, उनके खाने पीने के लिए अलग से इस्टाल भी लगाए गया था, बहुस्ता का जाइज़ा लेते, बिलासपूर कलेक्टर रवनी श साय को धन्यवाद देते हुए कहा कि हम जैसे लोगों के लिए यहां संभा था, लेकिन मुख्यमंत्री के पहल पर अयोध्या में स्री राम लला के दर्शन संभा हो रहा है, तारानात दुबे ने कहा कि बुजूर्गों को तीर्थ यात्रा का सरकार पुन्य दे रही है, उन् प्राधानवंत्री को भी धन्यवाद देती हूँ, बहुत अच्छा सुईधा, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, एक बेटे की तरह हम लोगों को तिर्था यात्रा करवा रहा है, बहुत अच्छा योजन्य हैं, उनके दुरा चलाया जा रहा है, अब पूरे देश के लिए ये गर्वानित को भी से है, और हम लोगों को तो फाब में नहीं सोचे सी को वहां जाएंगे करके, परन्तु उनके सोजन्य से भगवान के आशिरवाद से हम लोगों वहां जा रहे हैं, और बहुत अच्छी योजन्य हैं, और मैं इनका भूरे भूरे स्वराना करता हूँ, और आइसा ही वो जीवन में करते रहें, और सब को लाब लाब दें। साथ गलत काम किये जाने के मामले को लेकर एड़ोकेट प्रियंका शुकला ने पत्रकारों से चर्चा की, उन्होंने बताया कि शिक्षक द्वार किये गए गलत विभार की जानकारी पुलिस को दी गई थी, फिर भी पुलिस ने FIR दर्ज नहीं किया, वकीलों के दबाओ के कहीं जाकर रेपोर्ट लिखी गई, अधिवक्ता ने बताया कि इस पूरे मामले में शिक्षा विभा की लापरवाही साफ नजर आती है, उन्होंने बताया कि इस कर्तूत की जानकारी जिला शिक्षा अधिकारी को थी, इसके बावजुद उनके द्वारा ततकाल कोई भरे में खड़ा करता है, इस मामले को सामने लाने वाले शिक्षा को का ट्रांसफर ग्रामिंट क्षेतों में कर दिया गया जो शिक्षा विभाक की पक्षपात और मिली भगत को दर्शाता है, प्रेस कंफरेंस में जिला शिक्षा अधिकारी के खिलाब जाच और कारेवाही की मांग की गई है इन्होंने दो टीचर्स को तो वहाँ से हटा दिया सवाल ये उटता है कि क्यों ना फिर जिला सिक्षादिकारी को भी हटाना चाहिए यहां से और इनका भी वेटन म्रदी रोका जाए इनको भी पर्द से हटाया जाए तखतपुर के जरेली में अतरिक्त उच्च छमता वाले उपकेंद्र का विधायक धरमजीत से ही ने लोकारपन किया इससे एक शितर के 2000 भोकताओं को गोर्मत्ता पून सुचारू बिजली आपूर्ती हो सकेगी खास करके सानों को बिजली कटोती का सामना नहीं करना पड़ेगा भोकताओं को परियाप्त वोल्टेज के साथ सतत विधुत आपूर्ती के लिए विधायक धरमजीत से ही कप्रयास रंग लाया 36 गड़ स्टेट पावर डिस्ट्रिबूशन कंपणी लिमिटेड विलासपूर सरकिल के तखतपूर में जैरेली 33 एलेवन केवी फिदुत सबस्टेशन में 3.15 MVA का एक अतरिक्त पावर ट्रांसफार्मर लगाया है जिसके लोकारपन आउसर पर उनके साथ राज्य महिला आयोक की पूर्व अध्यक्ष हरशिता पांडे सर्पंच और ग्रामिनों ने पूजा पाट किया कारग्रम में तखतपूर विधायक धर्मजीत से और हरशिता पांडे का जन्ग प्रतिनीधियों और बिजली विभाग के अधिकारियों ने स्वागत किया विधायक ने कहा उनके शेतर के किसानों को खेतों की सिचाई के लिए समय पर पानी उप्रब्द होगा और गरीब परिवारों को बिजली की कमी से जूजना नहीं पड़ेगा उनको फाइदा होगा और जो भोकता हैं बिजली के उप्रोगता और अन्य उप्रोगता उनके घरों में बिजली की बुर्वत्ता यूगता पूर्ती हो सकेगी लोकारपन मौकी पर ब्लासपूर सरकल के अधिक्शन अभियंता जीपी अनंत यहां मौजूद थे उन्होंने बताया उपकेंदर के अंतरगर्त आने वाले आच गाउं के लगभग 2,000 उप्रोगता को निर्बाद और गोर्वत्ता पूर्ण विद्दुत स्विधा मिलेगी गौर्द लभे की जरेली उपकेंदर में पहले से ही 5 MBA का पावर ट्रांसफार्मर लगा है अतरिक्त पावर ट्रांसफार्मर लगने से उपकेंदर की छमता बढ़ गई है जिससे उप्रोगता को बेहतर विद्दुत स्विधाय मिलेगी 3.15 MBA का अतरिक्त ट्रांसफार्मर ग्राम जरौधा के उपकेंदर में इन्हांस हुआ है जिससे लगबग छेतर के 8 गाओं से समंधित उपकेंदर की छमता बढ़ाई गई है ग्रामिनों को होने वाली परिशानी दूर करने विधायक श्रीसी ने मोच उपकेंदर में अतरिक्त ट्रांसफार्मर कुछी समय में लगाने का भरोसा दिलाया है जिससे उनके विधान सबाक्षेतर के दुरस्त इलाकों में 24 घंटे सतक बिजली आपूर्ती हो सकेगी इस अउसर पर ग्रामिनों में हर्श देखा गया कैमरमेन जे अंद्र गोली के साथ दिलिब जगवाने लोकसो टीवी बिलासपर सक्री में सडक निर्मान नहीं हुआ है अब वहाँ नाली बनाने खुदाई शूर कर दी गई है सक्री बाइपास से उसलापूर ब्रिज तक सडक चौड़ी करन दोनों तरब नाली निर्मान और स्ट्रीट लाइट लगाया जाना है इसमें ठेकेदान ने अब तक केवल स्ट्रीट लाइट लगाया है जबकि कई महीने हुए सडक पर गिट्टी बिचा कर यूही छोड़ दिया है इससे उरती धूल अधूरी सडक से परेशान लोगों की मुसिबत और बढ़ने वाली है ठेकेदान ने सगरी बाइपास से मुखे मार्क के किनारे नाली बनाने जैसी भी से खुदा ही शुरू कर दी है इस्थानिये लोगों का कहना है कि उसलापुर से बाइपास तक हर समय धूल का गुबार उड़ता है छे महीने से ज़्यादा वक्त बीच चुका है मगर सड़क बन का तैयार नहीं की है अब नाली निर्मान में कितना समय लगीगा भगवान ही जानता है इदर दैयाल बन में दबंगों ने गणेश रजक के मकान पर बलपुरुवक बुल्डोजर चला दिया और घर पर मौझूद महिलाओं से मारपीट करूं के साथ आपत्ती जनक हरकत की पिडित रजक परिवार ने पुलिस पर भी सहोग नहीं करने का आरूप लगाया है जमीन विवाद में कंजा, गोरक, गिर्धारी, गोरक और अन्य ने मिलकर रवीवार धिर्शाम बगल में रहने वाले रजक परिवार पर हमला बोल दिया पिडित परिवार को त्वाली थाने पहुचा और मामले की रिपोट दर्च कराई बार में दूसर पक्ष ने काउंटर रिपोट लिखाई है पुलिस ने मामले की जाजकर उचित कारेवाही का भरूसा दिलाया है यह लेबलिंग कर रहे से तो यह लोग उपर से अद्धा पतर मानना सुरू कर दिये यह लोग मेरे को हाथ में भी लगा चोड और दोचालों को लगया हमारे यह से अद्धण मंतीर रोजगार बना आय है हमारे जमी लेअट्रिन को बना है और अध्धा पतर मानना सुरू कर दिए हम not भगें कौन है लोग जान चीन्दा मरी कि दो से प्याइस हो आपन Barbara क्या बोलते कि मंगल उनकी दो बेटियां, एक बहू, उनकी मिसेश, हम तो जान बचाएंगे हमारे जैसी भी में, अध्ध हमारी इतना कि जैसी भी काश फूरी के पूरा क्यों तोड़े हैं, किस लिए तोड़े हैं, इसकी जानकारी हमको नहीं दिया गए, जिसके वज़े से आज हम कोतवाली आए हैं गोरक फैमिली है, जिन्होंने अपनी जमीन है बोलकर वहां जमीन पे पटाई का काम कर रही थी और दूसरा एक रजक फैमिली है, जो उनका कहना था कि हमारा बात्रूम था, मतलब वो उसके जमीन के तरफ उन लोग बनाए हुए थे और पानी का टंकी को तोड़ दिये हैं, उसी बात को लेकर के दोनों पक्षों में लड़ाई हुआ है और अभी उस पर दोनों पे इमिल सी कराया गया है और इसमें जाज करके आगे की कारवाही की जा रही है ग्रेटर नोईडा में होने वाले नेशनल सब जूनियर बॉक्सिंग प्रतियूगता के लिए ब्लासपुर के पांच खिलाडियों का चैन किया गया है सभी खिलाडी रेल्वे बॉक्सिंग क्लब से जुड़े हैं ये खिलाडी गोल्डन पंच की पैक्टिस में इन दिनों जुटे हैं 19-25 मार्च के बीच दिल्ली के नोजडा में बालक वबालिका वर्ग की सब जूनियर रास्ट्रिय बॉक्सिंग प्रतियों की तका आयोचन किया जाएगा प्रति द्वंदी खिलाडी को पच्छाने के गोर बॉक्सिंग रिंग में सिखा रहा है कोच जूड रोड्रिक्स लेस्टर स्मिथ और वाई नागोराओ सभी पांच खिलाडियों को पूरा समय देकर नैशनल में बेस्ट परफार्फार्मेंस के लिए इन्हें शारेरिक और अर्मानसे क्रूप से तैयार कर रहा है अभी बच्चे जिसमें हमारे पांच बच्चे सेलेक्ट हुए हैं जिसमें तीन महिला दो यूवक बच्चे सब जूनियर नैशनल दिल्ली में जो होने वाला नोईटा में 19 से 26 से जिसमें हमारे बच्चे बहुत शांदर प्रजशन क अब उनको नैशनल लेविल का हमनों ट्रेनिंग करा रहे हैं कि इनको अच्छा जो जैसे रिज़र्ट आने चाहिए बच्चे लों के लिए बहुत कंपिटिशन है अलग अलग स्टेट से तो उसी लेविल के हमनों बच्चे लों त्यार कर रहे हैं सवसे अधिक में चुले जाने पर राश्ट्री इसपरधा को लेकर खिलाडी काफी उत्साहित है उनमें प्रतिद्वंदी खिलाडी को हरा कर प्रदेश के लिए मैडल जीतने का जज़वा दिखाई देता है नोइडा को यह राश्ट्री मेजबानी करने का पहला उसन मिला है जबकि राश्ट्री इसपरधा में इससे पहले भी रेलवे के कई खिलाडियों ने अपना परचम लहराया है 36 गर के प्रति मिदेतों में ये खिलाडी रिंग में उतरने आतर है कैमरेमेन प्रदीब भोई के साथ दिलिप जगवानी लोकसो टीवी बिलासपर भारती जंता पार्टी की राश्ट्री प्रवक्ता और उडिसा राज्य से सांसद श्रीमत्री अपराजिता सारंगी ने अपने बिलासपर प्रवास के दोरान जिला का रेलाय बिलासपर में एक अप्रिस वारता को संबोधित करते हुए कहा कि मेरे लिए ये गर्व का विशह है कि माता कौशल्या, शेहिद वीर नारण और संत गुरू घासिदास की धर्थी पर उपस्तित होई हूँ 36 गण को पिछले और वीमारू रज्य से बाहर निकाल कर अपने 15 वर्षों के शासनकाल में भाश्पा ने अंतियोदय की चिंता करते हुए गाउं गरीब तक अपने कल्यानकरी योजनाओं को पहुँचाया है भाश्पा शासनकाल में आधार भूत सरष्टनाओं पर व्यापक कारे हुए शिक्षा और स्वास्त को सर्वसुलब बनाने की दिशा में आमूल चूल परिवर्तन किया है लेकिन दुर्भागे वश पिछली कॉंग्रेस की सरकार ने 36 गण को पीछे धकेलने का कारे किया हमने बनाया है हमी सवारेंगे की धारना और प्रधान मंतरी श्री मोधी की गारेंटी को पूरा करने की प्रतिबधता पर कारे करते हुए प्रतिजगर की भाजबा सरकार ने तीन महिने के अल्प समय में ही अपने बड़े-बड़े वायदों को पूरा करने का किर्दिमान भी रच दिया है आज महतारी बंदन योजना के समय करीवन बारा हजार महिलाओं को दो विधान सभाओं से बुलाया गया था बेलतारा और विलासपुर बहुत महिलाओं से मेरी बात चीट हुई आज बहुत ही अच्छा दिन है आदर्णिय प्रधानमंत्री जी ने करीवन 700 करोड उपे शत्तर लाख से अधिक महिलाओं के अकाउंट में रिलीज किये हैं क्रेडिट करवाए हैं विमुक्त किया है तो यह बहुत ही अच्छा दिन है और जैसा कि मैंने कहा कि महिलाओं के विकास पर प्रधानमंत्री मोधी जी की सरकार बहुत ही गुरुत्वा देती है जोड देत कुछ ट्रेनों की सुईधा 12 मार्च से मिलेगी रेलवे प्रशासन द्वारा अधो सरचना विकास के कारियों को जल्द पूरा करने का प्रयास किया जा रहा है बिलासपूर मंडल के अनुपूर न्यू कटनी जंक्शन सेक्शन के शेडोल स्टेशन में तीसरी लाइन करती गई थी अब ये काम पूरा हो गया है लिहाजा बिलासपूर इंदौन नर्मता एक्स्प्रेस बिलासपूर भोपाल जबलपूर अंभीकापूर बिलासपूर रीवा अंभीकापूर शैडोल शैडोल अंभीकापूर नागपूर शैडोल दुर्ग अजमेर शालीमार उ बिलासपुर से भी रवाना हुई श्री गाम लला, दर्शिन ट्रेन, उपमुख्य मंत्री, सहित मत्री और विधायकों ने दिखाई हरी जन्दी तखतपुर के जरेली में नए पामर ट्रांसपार्मर का विधायक ने किया लोकारपन क्षेतर के आठ गाउं को मिलेगी सुचारू भीजली नेशनल बॉक्सिंग इसपर्धा के लिए बिलासपुर के पांच खिलारियों का चैन्द सब जूनियर इसपर्धा में भाग लेने 19 पांच को जाएंगे नोएडा और प्रभारी मंत्री के रूप में अरूर्साओं ने की योजनाओं के प्रगति की समिक्षा समस्याओं के निदान के लिए अधिकारियों को दिये नर्देश हमारे नियूज हेडलाइन्स के प्राज़क है माखीजा टेस्ट ट्यूब बेबी सेंटर बिलासपुर उप मुखे मंत्री और जिले के प्रभारी मंत्री अरूर्साओं ने सोमवार को अधिकारियों की बैठक लेकर शास्के योजनाओं के प्रगति की समिक्षा की प्रभार मिलने के बाद उनकी ये पहली बैठक थी। के बाद इसे खुला छोड़ दिया जाता है इस पर उन्होंने नाराज़की चताई वहीं पुराने धर्णे पर कारे न करने की सक्त हिदायत भी दी जिले में रेत शराब और नशे का कोई अवायध कारोबान न फले फुले इस पर कडाई बरतने के अधिकारियों को विशेश तोर पर उन्होंने निर्देश दिये हैं इसके अलावा अन्य विशो पर डिप्टी सेम ने अधिकारियों को निर्देशित किया है राइपूर के साइंस कॉलेज मैदान में सुमवार को राजिस्तरिय महा पंचायत कारक्रम आयवजित किया गया यहां केंद्रिय राज्यमंत्री पंचायती राज कपिल मुरेश्वर पाटिल शाबिल हुए इस दोरन गरिबी मुक्त और आजिवी का उन्नत ग्राम पंचायत स्वास्त ग्राम पंचायत बाल हितैशी जल की प्रचूरता ग्राम पंचायत स्वच्य और हरित ग्राम पंचायत आत्म निर्भर बुनियादी धाचा सामाजीक रूप से सुरक्षित सुशाषन पंचायत औ इस मौके पर केंद्रीय राज्य मंत्री और उत्मों के मंत्री विज़ शर्मा, खादे मंत्री दयालदास बगेर, स्वास्ते मंत्री, शाम भीहरी जैसवाल, राजसो मंत्री, टंकराम वर्मा और विधायक अनूज शर्मा ने भी राजस्तरीय महापंचायत को संबोधित आरगम में अतितियों ने किंद्र सरकार की विभिन योजनाओं की जानकारी देते हुए मौझूद ग्रामिन जन प्रतिनिधियों को सरकार के अच्छे कारियों को आम जनता तक पहुँचाने का आगरह किया है। में तीन दिवसी आयरवेद चिगत्सा शिविल 13 मार्च तक चलेका। शिविल में पहुचे ग्रामिन मरीजों को चोक्से कॉलेज आफ आयरवेद रिसर्च सेंटर एंड हस्पीटल के डॉक्टरों ने निशुल कपरामर्श दिया। प्रमकुरूप से बवसीर, गुदारोग, पेट संबंधी बीमारिया, फैटी, लीवर, गठियावाद, बीपी, शुगर समेत, कई बीमारियों के विशेशग्य डॉक्टरों ने इलाजगर, मरीजों को मुफ्त दवाईया दी। पुराने बीमारियां हैं, बहुत सारे जैसे अभी डाइविटीज वाले आये थे, जिनका घाव अच्छे से भर नहीं पा रहा था, वो सब ठीक है, बीपी की दवा ले रहे हैं, सुगर की दवा यहाँ पर उनको फ्री में दिया जा रहा है, जोनों का दाध है, गठिया बा और चौकसे कालेज में भी स्वेधन के लिए, निहान के लिए पंच कर्म यूनिट का व्योस्ता है, तो उससे आगे का लाब होगा, फीजो थेरिपी यूनिट है, उससे आगे का लाब होगा सकरी में चैरिटी, ट्रस्ट, अस्पताल एवं रिसर्च सेंटर में आधोलिक उपकरणों से फीजो थेरिपी पंच कर्म के अलाबा आरवेद चिकित्सा सुविधा उपलब्द कराई है ट्रस्ट के अध्यक्ष ने बताए कि आरवेद की शिक्षा भी यहां शुरू कर दी गई है, इसके साथ ही तमाम सुविधाय मुहया है नियमित ओपीडी के अलाबा यहां सायुक्त तत्वाधान में असे शिविल लगाए जाते हैं जहां जरूत मंदों को निशुल कचिकत्सा से वादी जाती है आरवेद की ओबेडी लगती है, पंच कर्म के सवी इस्टूमेंट है, योगा के टीचर्स है, मेडिटेशन के टीचर्स है और चौक्से अरवेद कॉलेज जो की बहुत बड़ा एक कॉलेज है का अस्पताल है और हमारा अस्पताल दोनों मिलके आशपास सहींक तुरूप से स्वास्त के परती जागरूता पहलाते हैं शिविर में आरवेद कॉलेज आप चौक्से अस्पताल की डॉक्टर आनन जैसवाल, डॉक्टर अजै कुमार पतिल, डॉक्टर आयूशी जैसवाल, डॉक्टर जीवन साहू और डॉक्टर इस्विता जहा ने अपनी सेवाएं दी है जिला अस्पताल की महिला मेडिकल आफिसर ने खुदकुशी कर ली, उसका शव सो मरको मायके में फासी पर लटका पाया गया इसके बाद डॉक्टर पती और उसके दोस्त ने फंदे से उतार कर उसे अस्पताल पहुँचा है मूल रूप से कोरबा के कडगोरा की रहने वाली 31 वर्षिय पूजा चौरसिया सरकंडा के अशुक नगर में पती अनिकेत कौशिक के साथ रहती थी अनिकेत ने पुलिस को बताया कि रवीवार को वो ड्यूटी पर चला गया था जोरान पूजा बाप जी का लोनी इस्थेत अपने माई के चली गई पुलिस मर्ग कायम करमामने की जाच कर रही है सिर्गिट्टी पुलिस को देर रात एक यूफती नविवाहित यूफती की मर्ग की सूचना मिलती है इस पर से पुलिस घटना स्थल जाके देखती है तो पता चलता है प्रात्मिक रूप से ये महिला ने देर रात को फांसी लगा के खुद खुशी की है इस पर से अभी पुलिस द्वारा अभी मर्ग पंचनामा कारवाई जा रही है और काफी कुशल डॉक्टर थी, काफी मरीजों का खुब अच्चे से ध्यान रखती थी और उनका आकस्मिक नेधन ने हम सबको एकदम जगजोर दिया इश्वर उनको अपने शीचर्णों में स्थान दे हम सभी लोग समल नहीं पा रहे हैं इश्वर उनको अपने शीचर्णों में स्थान दे और उनके परिवार को इस दुख को सहने की शक्ती दे सीपर पुलिस ने मुबीर की सूचना पर 21 किलो 500 ग्राम गांजा जब्द किया है पुलिस को सूचना मिली की चार वेक्ती नीले रंग के मोटर साइकल में एक प्लास्टिक की बोरी में और दूसरे मोटर साइकल में सफेद और पीले रंग का प्लास्टिक बोरी में मादक पदार्थ गांजा रखकर गतावरा की ओर नहर पारा होते हुए मट्यारी की ओर जा रहे है मौके पर पुलिस ने घेरबंदी कर आरूपियों को पकड़ा और 21 किलो 500 गांजा जब्द किया आरूपियों में विजेंद्र शिकारी, सन्नू शिकारी, दिलेर, सिसोधिया और भोला शिकारी ग्राम मट्यारी शामिल है सभी की खिलाब NDPS Act के तहट कारेवाही की गई है और इदर बिलासफुर जी आरपी एंटी क्राइम टीम को एक और सफलता मिली है पेंडरा रेलवे स्टेशन के प्लेटपर्म नंबर तीन पर रायपुर छोर में खडी ट्रेन अमरकंटक्ट एक्सप्रेस से एक व्यक्ती अवैद रूप से मादक पदार्त गांजा का परिवहन करता पकड़ा गया सुचरा मिलने पर टीम वहां पहुंची और खुलिये के अधार पर युवक को धर्दबोचा पुश्ताच में उसने अपना नाम संतोष डेरी उम्र चौटी स्वर्ष निवासी कब टीपदा मयूर भंज उरिसा का रहने वाला बताया तराशी कदरवान उसके बैक से आठ किलो अवैद मादक पदार्थ गांजा बरामद हुआ जिसके कीमत लगभग एक लाग साथ हजार रुपए आखी गई आरुपी के खिलाब एंडी पीएस एक्ट के तहत कारेवाही करों से नयायले में पेश किया गया सेविल लाइन थाना क्षेतर के कुदुदन में रहने वाली पीडिता ने शुक्रवार की रात को रिपोर्ट दर्ज कराई कि वो अपने दोस्त से मिलकर घर वापस लौट रही थी इसे वीज कुदुदन के रहने वाले अभिशेक खांडे और विकी कुर्रे अंधेरे का फायदा उठा कर उसे जवरदर्स्ती पास में खंडर में लेकर उसके साथ गरत काम किया पिडिता की रिपोर्ट पर से विलाइन पुलिस ने तक परता दिखाते हुए अभिशेक खंडे और विकी कुर्रे को भरनी से ग्रापतार कर लिया और उपी के खिलाब धारा 376 के तहट जोर्व दर्ज कर उसे नयले में पेश कर दिया गया पिडिता दौरत थाना उपस्तेत आकर रिपोर्ट जाच कर आई कि उसी के महले के दो लड़के अभिशेक खंडे और विकी कुर्रे दोनों मिलकर उसके साथ जवरजस्ती बलतकार की हैं और बलतकार करने के बाद भाग गये थे जो की भरनी परसदा के पास चुपे हुए थे मुगबीर से सुचना मिली के वो लोग भरनी परसदा में चुपे हुए हैं स्रीमान पुलीस अदिक्षक महोदे को सुचना से अउगत कराया गया इस खबर के साथ ही दर्शकों मुझे दीजे विदा और आप देखते रहे लोगस्वार टीवी नमस्कार झाल